पंजाब सीमा से सटे नूर्पर उपमंडिल की चार पंचाईतों के लिए जाने वाली दांगनी पूर मांजरा सड़क मारक लगतार भू संखलन का शिकार हो रहा है बरसाद के मौसम में इस सड़क का बहुत सारा हिस्सा चक की खट के उफान की भीन चड़ गया था जिससे भारी बाहनों का आवा गवन तो पहले ही बंध हो गया था और छोटे बाहन ही सड़क से गुजर रहे थे लेकिन लगातार भू संखलन के चलते बच्ची सड़क पर भी लगाता संकर चाया हुआ है विभाग की तरफ से सड़क का निर्मान कार्या योस तरपर जारी है लेकिन बाबजूद इसके इस काम को पूरा करने में महीनों का समय और लगेगा जिस कारण अगर भू संखलन इसी तरह जारी रहा तो ये मारक पूरी तरह से खतम हो जाएगा इससे जहां वायू सेना का क्षेत्र जो इसके साथ लगता है उसे खत्रा है वहीं कई पंचायतों के साथ इस क्षेत्र में एक अध्योकिक इंडस्ट्री है उसका मारक भी बंध हो जाएगा एस्टीम नूरपूर आवेद हुसिन सादिक की माने तो बरसाथ के समय में हुए इस से भू संखलन में पहले तो चक्के कर्ण में पानी की अधिकता होने से यहां काम नहीं हो पाया लेकिन अब यहां पर काफी तीजी से काम चुला हुआ है और परशाशन का प्रियास है कि बहुत चल डंगे का निर्मान कर इस रास्ते को बहाल किया जाएगा यह तो बरसात में बड़ा डेमेज हो गया है इसमें तो उसके बाद यह काफी देर वाटर लेवल हाई रहा तो उसमें काम नहीं कर पाई नीचे गाड़ी नहीं जा पाई पाई पीड़वीडी वालों की और आप देख रहे हैं कि काम चला हुआ है जोरू शोरू से तो हमें उमीद है कि कुछ दिनों के अंदर आप इसमें जंगा तो लगया है अब फिलिंग करनी बाकी है तो कुछ दिनों के अंदर हम यह रास्ता जो है नॉर्मल ट्रैफिक के बहाल कर पाई